हे गाइस, कैसे हो आप लोग? दोस्तों मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं सेल्फ यूनिक। गाइस, आप में से बहुत ढेर सारे बच्चे ऐसे होंगे जो कि थर्ड ईयर या फिर फोर्थ ईयर में होंगे। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो कि एक दो साल कहीं जॉब कर रहे होंगे और अब उनको ये रियलाइज हो गया होगा कि अगर भाई ग्रोथ चाहिए तो कुछ न कुछ हमें टेक्निकल सीखना पड़ेगा, यानी सॉफ्टवेयर सीखने पड़ेंगे, तभी जाके हम एक अच्छी ग्रोथ ले सकते हैं। अदरवाइज 10, 15, 20 हज़ार रुपए के साइट की जॉब में ही हम पड़ जाएंगे और बाद में ऐसा होगा कि हमारी जो ग्रोथ की लिमिटेशंस होगी बहुत फिक्स हो जाएंगी। ये तो क्लियर है। अब आज के वीडियो का टॉपिक क्या है? आज के वीडियो का टॉपिक है कि चलो ठीक है भाई, हमको समझ में आ गया कि टेक्निकली हमको स्ट्रांग होना पड़ेगा, सॉफ्टवेयर बेस्ड स्ट्रांग होना पड़ेगा। तो क्या उसका सीरीज होगा, पहले क्या सीखे, उसके बाद क्या सीखे, उसके बाद क्या सीखे, ये जानना बहुत जरूरी होता है। अदरवाइज क्या होता है कि आप इंस्टीट्यूट्स में जाते हो, जो भी आपके आसपास इंस्टीट्यूट्स होते हैं वो कैसे गाइड करते हैं, मैंने भी देखा है, इवन मैं भी खुद भी गया था अपने कॉलेज टाइम में। वो गाइड करते हैं कि उनके पास कौन सा ट्रेनर अवेलेबल है। अगर उनके पास ट्रेनर्स अवेलेबल है 3ds max के लिए तो आपको गाइड करेंगे 3ds max, जबकि हो सकता है कि उस समय आपके लिए revit या फिर स्केचअप की रिक्वायरमेंट रही हो। मीन्स डेफिनेटली वो अपना बिजनेस कर रहे हैं, बट मैं उसको सही नहीं मानता। रीजन ये है क्योंकि ऑफकोर्स अगर आपको डायरेक्ट में 3ds max सिखाने बैठ जाऊं, ठीक है, आपका भी autocad का बेस भी स्ट्रांग नहीं हुआ है सही से, तो 3ds max भी ऊपर से चला गया, पैसे तो आपने दे ही दिए थे 15-20 हज़ार रुपये, 3ds max भी चला गया और autocad तो बेशक चला ही गया था। तो इसलिए एक राइट सीरीज जानना जरूरी है। आप कहीं पर भी सीखो, कैसे भी सीखो, या फिर मेरे से कई बच्चे ऑल इन वन में सीख रहे होंगे, ऑल इन वन में सारे सॉफ्टवेयर का सेट है, बट पहले कौन सा सीखे इस वीडियो में वो भी क्लियर हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को ध्यान से सुनिए कि पहले कौन सा सॉफ्टवेयर सीखना चाहिए, उसके बाद कौन सा, उसके बाद कौन सा। मैं ये भी बताऊंगा कि ये ऐसा क्यों करना चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला सबसे इंपॉर्टेंट होता है, आप सबको पता है, इवन सिविल में जिसने एडमिशन लिया सबको पता है कि पहला तो है autocad, उसके बिना दूसरे सॉफ्टवेयर को नहीं चलाना चाहिए। अब लोग सर autocad में कई बच्चे ऐसे, थोड़ा सा मैं डीप में जा रहा हूँ, थोड़ा सा एंजॉय करना इस चीज को। कई बच्चे बोलेंगे कि सर autocad का काम तो revit करके दे देता है, फिर और revit क्यों ना सीखे, autocad में क्यों टाइम वेस्ट करे। देखो भाई, autocad एक हैंडी सॉफ्टवेयर है, ठीक है। वहां पर जब आपकी माउस की प्रैक्टिस हो जाती है, आपकी स्केचिंग की प्रैक्टिस हो जाती है, फिर आप कोई भी सॉफ्टवेयर चलाओगे ईजी लगता है। जिसका autocad यानी फाउंडेशन मान लो उसको, civilengineering में जैसे फाउंडेशन होता है सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर वो स्ट्रांग नहीं है तो दूसरे सॉफ्टवेयर सीखना काफी टफ हो जाता है और इवन परफेक्शन नहीं आ पाता है। सो ऑलवेज रिमेंबर, सबसे पहले कोई कितना भी समझाए कि नहीं नहीं आपको पहले revit सीख लेना चाहिए, revit में autocad का काम हो जाए, बोल दो भाई चलो ठीक है मत बताओ, ठीक है। पहला काम क्या करना है आपको, autocad सीखना ही सीखना है। इसीलिए मैं चाहे बीम हो चाहे ऑल इन वन हो, ठीक है, दोनों ही कोर्स जो अभी भी बड़े कोर्स है, सबसे पहला काम autocad लगाता हूं। autocad आ गया। अब ऑटो के बाद, autocad के बाद क्या सीखना चाहिए? autocad के बाद अगर आप स्ट्रक्चर पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो उसके बाद आपको सीखना चाहिए, ये डिग्री वालों के लिए बता रहा हूं, उसके बाद आपको सीखना चाहिए staad.pro। क्या सीखना चाहिए? staad.pro। अब बोलोगे सर मुझे किसी ने बोला था revit, ठीक है, revit सीखना चाहिए डिप्लोमा वालों को। डिप्लोमा अगर आप कर रहे हैं तो आप autocad के बाद revit सीखिए, अगर आप डिग्री वाले हैं तो आप autocad के बाद staad.pro सीखिए। अब बोलोगे सर ऐसा क्यों, autocad के बाद staad.pro क्यों, revit क्यों नहीं? तो समझो इसका कॉन्सेप्ट।
staad.pro जब आप चला लेते हो तो आपका जो स्ट्रक्चर कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाता है। खासतौर से ऐसे ट्रेनर से जो बहुत कॉन्सेप्ट को फोकस करते हैं, उनसे सीखने के बाद आपको पता चल जाता है कि बीम का क्या वर्क है, कॉलम का क्या वर्क है, बीम कितना रोटेट करेंगे कि पास हो जाएगा, उसके बाद बीम में डिफ्लेक्शन कितना आ जाएगा तो ओके हो जाएगा, किस तरह का स्ट्रक्चर पॉसिबल है, ये staad.pro से पता चल जाता है, ठीक है। और उसके बाद जब आप कभी आपको मौका मिलता है जो नेक्स्ट सॉफ्टवेयर सीखने का यानी revit सीखने का, तो जब आप, आप कभी अच्छा सा आर्किटेक्चर व्यू भी बनाने की कोशिश करते हो तो आपके माइंड में एक चीज रहता है क्या कि भाई यार मैं तो staad.pro सीखा हूं, बहुत ज़्यादा ऐसे टेढ़ा मेढ़ा कर दिया आर्किटेक्चर डिजाइन को तो पास नहीं होगा, और पास होगा तो safe नहीं होगा पूरी तरीके से। तो इस इन सब चीज़ों का जो कॉन्सेप्ट है वो staad.pro से क्लियर हो जाता है। इसलिए मैं सजेस्ट करता हूँ पहले autocad फिर staad.pro। अब staad.pro से मिलता जुलता सॉफ्टवेयर rcdc आपका मन करे तो उसको भी सीख लो, अच्छी बात है। staad.pro की बात करूं तो स्टैट फाउंडेशन अलग नहीं है भाई, उसी में है, ठीक है। कई बच्चे सोचते हैं कि सर staad.pro और स्टैट फाउंडेशन क्या अलग अलग सीखना, नहीं भाई, उसी का सब पार्ट है, तो वो एक साथ ही पूरा staad.pro सीखना है। चलिए staad.pro सीखने के बाद जो तीसरा सॉफ्टवेयर मैं रिकमेंड करता हूं डिग्री वालों को, वो रिकमेंड करता हूं revit। क्यों? क्योंकि अब पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है कि कॉलम यहां लगाएंगे तो सही रहेगा। तो अब जब मॉडलिंग करते हो आप तो उसमें किस तरह का डिजाइन दे रहे हो ये आपके माइंड में क्लियर रहता है पूरी तरीके से। ये याद रखो कि जो कोई जो केवल स्ट्रक्चर में करियर बनाना चाहते हैं उनके लिए revit सीखना कंपलसरी नहीं है, बट अगर आप सीख लेते हो तो एक बेनिफिट होता है कि जैसे कि आप कभी किसी कंपनी में हो, साथ में कहीं फ्रीलांसिंग वर्क वगैरह करना है तो revit अच्छी इनकम दे देता है भाई। और उसके बाद क्या होता है कि उसमें लाइक आपकी प्रैक्टिस हुई है, आप कल को अपना साइड बाई साइड ऑफिस भी खोलना चाहोगे तो आपको ईजी पड़ता है। क्यों? मॉडलिंग अगर आ रही है, क्योंकि देखो क्लाइंट को इंप्रेस करने के लिए मॉडलिंग ही सबसे इंपॉर्टेंट टूल होता है, ठीक है। हम लोग के पास बहुत ढेर सारे क्लाइंट्स पहले आते थे, तो जब हम लोग revit वगैरह पर ज़्यादा काम नहीं करते थे तो उनको प्लानिंग करके दे देते, बोलते थे हम स्ट्रक्चर का आपका पूरा वर्क करके दे देंगे, तो वो हमसे नहीं बनवाते थे, किसी और से बनवा लेते थे। रीज़न पता है, रीज़न ये होता था कि वो जो दूसरा बंदा होता था वो बढ़िया थ्री बना के एकदम उनको खुश कर देता था, they are happy with their design, तो उनको पैसे देते थे। इवन वो स्ट्रक्चर के डिजाइन अच्छे नहीं करते थे। स्ट्रक्चर के डिजाइन से क्लाइंट को ज़्यादा मतलब नहीं होता है, क्लाइंट उस चीज़ को टेक्निकली समझ नहीं पाता कि कितना steel हम सेव कर दे रहे हैं या फिर कॉलम की पोजीशन से क्या बेनिफिट हो रहा है, ये तो हमारा टर्म है ना। तो इसलिए अगर आप autocad सीखते हो, उसके बाद staad.pro सीखते हो, उसके बाद revit सीखते हो, ये this this is the best combination. और मेरा मानना यह है कि ये तीनों सॉफ्टवेयर हर एक civil engineer को आना ही आना चाहिए, ठीक। इवन आप बीम में भी जा रहे हो ना, जाओ बीम में, कोई प्रॉब्लम नहीं, बीम का सब कुछ सीखो, लेकिन उसमें staad.pro सीख के रखो, उससे बहुत कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाते हैं। तो होप आपको समझ आया होगा कि भाई पहले autocad सीखना, फिर उसके बाद staad.pro, फिर revit। अब कई बच्चे सोच रहे होंगे सर मैं तो डिप्लोमा होल्डर हूं, कोई बात नहीं, आप क्या करो, आप पहले autocad सीखो, उसके बाद revit सीखो।
चलो मान लो सीख लिया। अब इसके बाद एक रेंडर सॉफ्टवेयर जरूर सीखो, क्योंकि देखो आपने बहुत अच्छी मिठाई बनाई, आपने बहुत अच्छी मिठाई बनाई और आपका पैकिंग बहुत गंदा है, ठीक है, तो बाहर से अगर कोई बंदा आएगा, अगर आपको नहीं जानता तो आपके यहाँ मिठाई नहीं लेगा। ऐसे ही सेम डिजाइन होता है, आपने मॉडल तो बहुत अच्छा तैयार कर दिया, बट उसका जो रेंडर है, उसका जो रिजल्ट है, रेंडर समझ सकते हैं तो सब लोग, उसका जो रिजल्ट है अगर वो बेहतरीन नहीं होगा तो लोग उसको पसंद नहीं करेंगे, मीन्स कहेंगे यार मतलब कुछ खास नहीं है। बट इवन कभी-कभी ऐसा होता है कि पैकिंग बहुत अच्छी आगे, मटेरियल थोड़ा इधर उधर भी है तो बैलेंस हो जाता है। इसलिए रेंडर के कुछ छोटे-छोटे प्लगइन्स हैं, जैसे कि revit है, सॉरी वीरे है और इंस्केप है। इनमें से कोई भी एक, मैं इंस्केप को ज़्यादा प्रीफर करता हूँ, आपका अपना चॉइस हो सकता है, आप इंस्केप सीखिए या फिर वीरे सीखिए। इंस्केप सीखने से क्या होगा कि वो छोटा सा सॉफ्टवेयर है, 15 मिनट का सॉफ्टवेयर सीख लीजिए, तो उससे रेंडर करके आप बेहतरीन क्वालिटी में रेंडर किसी को सबमिट कर सकते हैं। तो अगर इतना आप सीख लेते हो तो दैट इज द लाइक कि आप एक तरीके से जनरल लेवल पे परफेक्ट हो चुके हो अपने civil engineering वर्क में। अब आप बोलोगे सर चलिए ठीक है, मैंने autocad भी सीख रखा है, आपके अकॉर्डिंग मैंने staad.pro भी सीख रखा है और revit भी सीख रखा है, बट फिर आपने ऑल इन वन में etabs, safe, manual, Excel ये सब क्यों मेंशन किया? करेक्ट बोल रहे हो। तो अब क्या होता है, आपका ये जनरल लेवल मैंने कंप्लीट करवा दिया, इतना तीन सॉफ्टवेयर सीखने के बाद जनरल लेवल आपका कंप्लीट हो गया। अब जो फोर्थ सॉफ्टवेयर होता है वो अपग्रेडेशन के लिए होता है, यानी हाई राइज बिल्डिंग्स अगर आपको डिजाइन करना है, आपका पूरा पैशनेट हो आप स्ट्रक्चर्स में, तब आपको सीखना चाहिए। अगर हाई राइज बिल्डिंग के लिए बात कर रहा हूँ, etabs सीखना चाहिए, क्योंकि उसमें डायनेमिक एनालिसिस बहुत ही बेहतरीन होती है और साथ ही साथ कंस्ट्रक्शन वर्क मतलब कंस्ट्रक्शन डिजाइन जो होती है फटाफट हो जाती है, ग्रिड बनाना ईजी होता है। इसलिए चौथे नंबर का सॉफ्टवेयर होता है etabs, ठीक है। अब कई लोग सोच रहे होंगे कि सर etabs सीखूं या फिर स्टैड, भाई इसमें कंफ्यूजन मत क्रिएट करो, इसको चलने दो। मैं कल के एक वीडियो आएगा उसमें सेपरेट आपको बताऊंगा स्टैड और etabs में डिफरेंस क्या है। चलिए तो पहले आप उसके बाद क्या चौथे नंबर सॉफ्टवेयर सीखे etabs। etabs सीखने के बाद अगर आपने safe नहीं सीखा, या एफ ई safe नहीं सीखा तो किसी काम का नहीं। क्यों? क्योंकि etabs केवल सुपर स्ट्रक्चर डिजाइन करता है, ऊपर का स्ट्रक्चर। सब स्ट्रक्चर डिजाइन करने के लिए आपको safe सीखना कंपलसरी है, यानी फुटिंग के डिजाइन के लिए, स्लैब के डिजाइन के लिए आपको safe आना चाहिए। चलिए ये हो गया, ये सीरीज ऑल इन वन वाले सब फॉलो कर सकते हो, याद रखना। अब इसके बाद जो नेक्स्ट सॉफ्टवेयर होता है आप क्या सीखे हैं, अब तो लगभग सब सीख लिया। नहीं, कभी कभी ऐसा होता है कि सॉफ्टवेयर बहुत ज्यादा रेनफोर्समेंट दिखाने लगता है। मेरे कई ढेर सारे स्टूडेंट सीख रहे होंगे, उनको प्रॉब्लम आ रही होगी, ठीक है, जस्ट अ मिनट, तो उनको कई ढेर सारी प्रॉब्लम्स आ रही होगी। लेकिन अब आपको इसके ऊपर और एक्सपर्ट बनना है तो फिर आपको मैनुअल का नॉलेज होना चाहिए। किसका नॉलेज होना चाहिए? मैनुअल का। क्यों? क्योंकि अगर कभी क्रॉस चेक करना हो गया मैनुअल से तो आपको पता तो रहेगा ना कि भाई मैंने एसएफडी खुद से निकाली थी, मैंने बीएमडी खुद से निकाली थी, सॉफ्टवेयर कुछ ज्यादा ही अलग दिखा रहा है, ठीक है, एक आपको रेशियो पता चल जाता है। अच्छा जी, और फिर लास्ट में कुछ और सीखना चाहिए क्या? मेरे अकॉर्डिंग लास्ट में आपको एक्सेल सीट सीख के रखना चाहिए, क्योंकि अभी भी 15 से 20 परसेंट कंपनियां अपने इंडिया में स्ट्रक्चर की एक्सेल से डिजाइन करती हैं। प्लस सॉफ्टवेयर में कुछ डाटा में डिफरेंस आपको लग रहा है तो क्रॉस चेक करने के लिए एक्सेल बड़ा इजी टर्म होता है। फटाफट वैल्यू डाला, एंटर किया और देख लिया। कुछ डिजाइन इसकी अगर गलत आ रही है तो हम उसको भी कॉपी पेस्ट कर सकते हैं कि एज पर एक्सेल हमने ये देखा कि भाई ये रिजल्ट आ रहा है, तो उसे भी लोग आ, मानते हैं और वो बेटर एक वे होता है कि अगर सॉफ्टवेयर वर्क नहीं कर पा रहा है तो एक्सेल आपका हेल्प करेगा। तो this is the right steps for structure engineers जो स्ट्रक्चर्स में अपना करियर देख रहे हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा मैं डिप्लोमा वाले बच्चों को ही बता दूं कि आपको स्ट्रक्चर्स के लिए staad.pro, etabs इनको न सीखो, ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि डिप्लोमा वालों को स्ट्रक्चर्स में लोग प्रीफर नहीं करते। तो आपको क्या करना चाहिए, आपको पहले तो बहुत अच्छे से autocad सीखना चाहिए, दूसरा revit सीखना चाहिए, रेंडर का प्लगइन मत भूलना, इंस्केप सीख लेना इसके साथ। इसके बाद और अपग्रेड करने के लिए आप स्केचअप सीख सकते हो और 3ds max सीख सकते हो। मीन्स आप मॉडलिंग वाले में अपना करियर बनाओगे तो बेहतरीन बनेगा, ठीक है। तो आप इस करियर में चले जाइए। और डिग्री वालों को मैंने बता दिया, पोस्ट ग्रेजुएशन वाले भी सेम स्टेप्स को फॉलो कर सकते हो। और इसी बेस पर मैंने ऑल इन बनाया, जिसके पास भी Unique Civil का एप्लीकेशन नहीं है, बहुत ही कम फी। बहुत से बच्चे बोलते हैं सर इतना कम फी, भाई यार अगर हम फी कम देंगे तभी तो हम ज़्यादा तक लोगों तक पहुंच पाएंगे, क्योंकि ऑफकोर्स ज़्यादा पैसे जिनके पास है वो तो कहीं भी जा सकते हैं, बट कम पैसे वाले कहाँ जाएंगे, हमारा वो माइंडसेट रहता है। तो इसलिए अगर आपके पास Unique Civil का एप्लीकेशन नहीं है तो डाउनलोड कर लीजिए, उसमें ऑल इन वन का कोर्स देख लीजिए, बारह पंद्रह लेक्चर फ्री है। मैं सोच रहा हूँ आठ दस लेक्चर और फ्री कर देता हूँ, जिससे आपको और कॉन्फिडेंस आए कि कंटेंट किस लेवल का है। तो आप उसको देखिए, अगर आपको अच्छा लगे तो कंटिन्यू कर सकते हैं, अदरवाइज ये सीरीज जरूर फॉलो करिए। इंस्टीट्यूट्स में जाके बेवकूफ मत बनिए काउंसलर के द्वारा, वो काउंसलर जिसने खुद इंजीनियरिंग नहीं किया हुआ है और आपको गाइड कर देती हैं, खासतौर से लड़कियां ही होती है। आपको पता है लड़कियां क्यों रखते हैं, क्योंकि लड़कों का जो एज ग्रुप होता है उस टाइम पे वो लड़कियों की ज़्यादा सुनते हैं। तो उस उन्होंने खुद इंजीनियरिंग नहीं किया हुआ है, ट्वेल्थ पास है, लेकिन आपको इतना बेहतरीन गाइड करने की कोशिश करते हैं कि 3ds max सीख लो या फिर स्केचअप सीख लो, etabs सीखना चाहिए तो आपको स्टेट चपका रहे हैं, ठीक है। कुल मिला के गलत गाइडेंस कर रहे हैं। सो प्लीज़ बुरा मत मानना, बट इस चीज़ को माइंड करना कि हमें अपने कैरियर को देखना है, किसी ट्वेल्थ पास वाले का जो आ, क्या बोलते हैं वे है वो नहीं फॉलो करना है अगर हमको आगे जाना है। चलिए थैंक यू सो मच, जय हिंद जय भारत। वंस अगेन एक बार और फिर से बोलूंगा कि अगर ऐप नहीं है तो आप डाउनलोड कर लीजिए। ऐप को डाउनलोड करने में कोई उसके चार्जेस नहीं है। कुछ हम लोग की प्लानिंग्स चल रही है ऐप के ऊपर डेली कुछ आपको नया देने के लिए, इसलिए अभी पाँच छः वीडियो में आपको बोलूंगा, जितने लोग वीडियो देखेंगे जल्दी जल्दी से अगर डाउनलोड कर लेंगे। कुछ प्लानिंग है वो आगे डिस्कस करूंगा, थोड़ा सरप्राइज रहे दो। चलिए थैंक यू सो मच, जय हिंद जय भारत।